हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी के लगभग लगभग सभी कोर्सेज के रिजल्ट्स आ चुके हैं। कुछ कोर्सेज ऐसे भी हैं जिनके रिजल्ट अभी तक नहीं आए हैं। बहुत सारे हमारे दोस्त ऐसे हैं जो परेशान हैं कि सर इन कोर्सेज के रिजल्ट्स नहीं आए हैं, वो कब तक आएंगे। तो दोस्तों परेशान होने वाली बात नहीं है, एक दो दिन में उनके भी रिजल्ट्स आ जाएंगे। अब बात आती है दोस्तों, आपके रिजल्ट्स आ चुके हैं, अब बात आपके काउंसलिंग की आती है। दोस्तों बहुत सारे हमारे दोस्त हैं कि काउंसलिंग में कई सारे Documents लाना भूल जाते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो इसी के ऊपर है कि यूजी और पीजी के लिए आपको किन-किन Documents की ज़रूरत पड़ सकती है, कौन-कौन से Documents होंगे जो कंपलसरी हैं आपकी काउंसलिंग के लिए और कौन से Documents हैं जो कंपलसरी नहीं हैं आपकी काउंसलिंग के लिए। इन सारी बातों पे हम बात करेंगे, तो आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो जाए इसलिए वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा ताकि आपकी काउंसलिंग में कुछ भी गड़बड़ ना हो सके। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात करते हैं आपके यूजी के Documents के लिए। यूजी की काउंसलिंग में आपको किन-किन Documents की ज़रूरत पड़ सकती है। दोस्तों आपको करना क्या है कि वो सारे Documents की आपको एक फाइल बनानी है काउंसलिंग से पहले और सारे Documents की original plus photo stat copy आपको उन फाइल के अंदर अरेंज करनी है अपनी काउंसलिंग से पहले पहले दोस्तों, ताकि आपकी काउंसलिंग में कोई भी गड़बड़ ना हो चुके। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं यूजी के कोर्सेज के काउंसलिंग के Documents की। सबसे पहले दोस्तों आपको mgkvp के एडमिट कार्ड के डॉक्यूमेंट आपका एक है जो कि mgkvp का एडमिट कार्ड है वो आपको है। बहुत सारे हमारे दोस्त होंगे जिन्होंने अपने एडमिट कार्ड खुआ दिए होंगे, तो दोस्तों परेशान होने की बात नहीं है, आप mgkvp की वेबसाइट से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा आपका mgkvp का एंट्रेंस के रिजल्ट, आप mgkvp की वेबसाइट से अपने रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास टेंथ की ओरिजिनल रिजल्ट प्लस उसकी photo state copy, class twelfth के ओरिजिनल रिजल्ट उसकी फोटो स्टेट कॉपी दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कैटेगरी सर्टिफिकेट इसी के बेसिस पे आपको आपके कोर्स में एडमिशन मिलेगा दोस्तों, जैसे कि E W S, O B C, S C, S T, physical handicraft certificate और यूनिवर्सिटी कोटा, ये सारे सर्टिफिकेट्स अलग-अलग कैटेगरी के लिए हैं, आपको ये सारे सर्टिफिकेट्स चाहिए होंगे। इसके अलावा दोस्तों माइग्रेशन सर्टिफिकेट, दोस्तों माइग्रेशन सर्टिफिकेट उनके लिए है जो यूपी के बाहर से mgkvp में एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर आप यूपी के हैं तो आपको mgkvp में एडमिशन लेने के लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको ट्रांसफर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, कैरेक्टर सर्टिफिकेट की दोस्तों ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा आपको पांच ओरिजिनल फोटो आपकी जो करंट पे आपने खिंचवाई होंगी उनकी ज़रूरत पड़ेगी। गैप सर्टिफिकेट दोस्तों, अगर आपका इलेवन ट्वेल्थ के बीच में गैप है तो उसके लिए आपको एफिडेविट बनवाना पड़ेगा। एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट।
इसके अलावा दोस्तों इनकम सर्टिफिकेट, रेसिडेंट सर्टिफिकेट। दोस्तों ये जो जितने भी आपको येलो में दिखाई दे रहे हैं ये आपकी कंपलसरी हैं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए ही चाहिए अपनी काउंसलिंग के लिए। बाकी जो भी वाइट में है वो आपके लिए इतने कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास नहीं भी होंगे तो आपकी काउंसलिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों ये तो थे आपके यूजी कोर्सेज के काउंसलिंग के सर्टिफिकेट्स की बात, डॉक्यूमेंट्स की बात। अब बात करते हैं आपके पीजी के काउंसलिंग में कौन-कौन से सर्टिफिकेट रहेंगे। तो दोस्तों आपके पीजी की काउंसलिंग की बात करते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। दोस्तों जैसा कि आप सेम देख सकते हैं, एडमिट कार्ड MGKVP के एंट्रेंस आप MGKVP की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, क्लास टेंथ का रिजल्ट, ट्वेल्थ का रिजल्ट, क्लास ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट। फिर दोस्तों ग्रेजुएशन में आपने जितने भी सेमेस्टर्स किए हैं वो सारे सेमेस्टर की original plus photo stat marksheet, category certificate, इसी के बेसिस पे आपका एडमिशन होगा दोस्तों। E W S, O B C, S C, S T, physical handicap, university quota, migration certificate. दोस्तों अगर आप किसी और यूनिवर्सिटी से आप MGKVP में एडमिशन लेने आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपने ग्रेजुएशन हरिश्चंद्र पीजी कॉलेज से किया है या आपने ग्रेजुएशन किसी और यूनिवर्सिटी से किया है और आप एडमिशन अब पोस्ट ग्रेजुएशन में विद्यापीठ में लेना चाहते हैं तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा दोस्तों। इसके अलावा ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आपका लगेगा दोस्तों, पांच ओरिजिनल फ़ोटो लगेंगी आपकी। फिर दोस्तों गैप सर्टिफिकेट, अगर आपने किसी भी सेमेस्टर में गैप किया है या किसी भी ईयर में गैप लिया है तो आपका एफिडेविट लगेगा दोस्तों। इनकम सर्टिफिकेट लगेगा दोस्तों, रेसिडेंट सर्टिफिकेट लगेगा और एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट लगेगा दोस्तों। तो दोस्तों ये आप सेम वही चीज़ है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि येलो में जितने भी हैं आपके वो कंपलसरी है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए ही चाहिए अपनी काउंसलिंग के लिए, पीजी के लिए। और जितने भी यहाँ पे आप वाइट में देख रहे हैं ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके लिए उतने कंपलसरी नहीं है, आपकी काउंसलिंग आराम से हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके लिए कंपलसरी है, जितने भी येलो पार्ट में यूजी और पीजी के लिए, ये सारे डॉक्यूमेंट्स की आप एक फाइल बनाइए अपनी काउंसलिंग से पहले और उन सारे डॉक्यूमेंट्स के फाइल में ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी साथ में रखिए अपनी काउंसलिंग से पहले, ताकि आपकी काउंसलिंग में कोई भी दिक्कत ना आ सके। बाकी ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। Thank you.